हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग क्लास फाइव का चैप्टर नंबर टेन करेंगे सोशल स्टडीज़ से, walls tell stories. ठीक है, चैप्टर टेन का नाम है वॉल टेल्स स्टोरीज। जो दीवारें हैं वो कुछ कहती हैं। ठीक है, इस स्टोरी का ये नाम है। ठीक है, इस चैप्टर का ये नाम है। यहाँ पे है reached Golconda. At last we reached Golconda. We were glad that Didi was with us, कि दीदी हमारे साथ है। Didi studies history and we enjoy visiting different places with her. दीदी जो है हिस्ट्री पढ़ती है और उसके साथ हमें घूमना डिफरेंट प्लेसेस पे अच्छा लगता है। Shailaja, my goodness this fort is so huge. ये लोग गोलकुंडा का जो है कि फोर्ट देखने गए हैं और वो देख के उन्हें बहुत ही खुशी होती है। और शैलजा बोलती है कि यह फोर्ट जो है बहुत ही बड़ा है। श्रीधर कहता है and see at what a height it is built. और यह जो फोर्ट है वो बहुत ही हाइट पे बनाया गया रहता है। कल्याणी जो है देखते रह जाती है ह्यूज गेट को उसके। और शैलजा कहती है it must be very heavy, यह बहुत ही भारी है। I wonder how many people would be needed to open and close this gate. Means कि इसके गेट को खोलने और बंद करने के लिए कितने सारे लोगों की ज़रूरत होती होगी। इसी तरह से उन्हें जो फील होता है इस गेट के बारे में सभी लोग अपनी अपनी बातें करते हैं। और फिर यहाँ पे कहा जाता है वेस्टर्न होल बुर्ज। ठीक है, Why were bastion made in the fort wall. Fort की जो वाल होती है उसमें बुर्ज क्यों बनाए जाते हैं। Why were big hole made in them. बड़े बड़े होल्स क्यों बनाए जाते हैं। What different would be there if you, uh, you were to look from a straight flat wall or on the bastion at a height? How would the soldier find peeping from the hole in the bastion useful while attacking? ठीक है, तो यहाँ पे ये जो होल बनाए जाते हैं और जो बुर्ज बनाए जाते हैं, what different would be there if you were to look from a straight flat wall और a bastion at a height, how would the soldier find peeping from the holes in the bastion useful while attacking? Means कि जो ये किले होते हैं और जब इनके राज्य पर कोई हमला कर देता है तो इस किंगडम के जो सोल्जर्स होते हैं, जो सिपाही होते हैं, जो कि इस किंगडम की रक्षा करते हैं। तो जब कोई अटैक कर देता है तो इन बुर्ज से और होल्स से वो अटैकर्स को देख सकते हैं कि ये कौन लोग हैं और इनके ऊपर हम कैसे जीत हासिल कर सकते हैं, वो देख के समझ जाते हैं। What did we find inside the fort? Fort के अंदर हमें क्या क्या देखने को मिलेगा? Did you think the king built the fort so that he could live here? कि वो यहाँ पे ज़िंदा रह सके। किंग जो है कोई भी फोर्ट क्यों बनाते हैं? तो ये लिखा हुआ है that means कि किसी भी गेट पे ये चीज़ लिखी होती है, किसी भी फोर्ट के या बड़े से कोई भी क्रिएशन जो इस टाइप के रहते हैं वहाँ पे लिखा रहता है that the Qutb Shahi Sultanate ruled here one after another from the 1518 to 1687। तो जो भी फोर्ट होते हैं तो उनके बाहर जो गेट होते हैं बड़े बड़े, वहाँ पे लिखा रहता है कि कौन कौन से शासकों ने यहाँ पे शासन किया है और किस समय से, से किस समय से किस समय तक उन्होंने शासन किया है। Much before that, in 1200, this fort was made of the mud and different rulers lived here. Means कि 1200 ईस्वी में यह जो फोर्ट था मड का बना हुआ था और यहाँ पे बहुत सारे शासक जो है शासन करते थे। तभी शैलजा कहती है, ओह look this board has a map of the fort. Means कि गेट पे ही एक बड़ा सा बोर्ड लगा हुआ है जहाँ पे ये सारी उसमें मैप बनाया गया है कि उस फोर्ट के बारे में कि कैसे अंदर जाना है और किस साइड जाएंगे तो हमें क्या क्या चीज़ें देखने को मिलेंगी। Sridhar, this map show so so many gardens, fields and factories. See, there are many places also inside the fort. तो फोर्ट के अंदर भी बहुत सारे प्लेसेस रहते हैं जहाँ पर जो कि जो कि लोग जाके घूमते हैं और विजिट करते हैं, देखते हैं। शैलजा कहती है that means that not only the Sultan but many other people like farmer and worker must also have been living here. यह फोर्ट इतना बड़ा है कि केवल यहाँ पर जो शासक है सुल्तान वही नहीं रहता होगा, उसके साथ साथ उसके फार्मर और वर्कर भी इसमें रहते होंगे। यह जो है पूरा एक, कल्याणी कहती है कि यह जो है पूरा एक Complete टाउन है, ठीक है।
तो पहले के जो fort होते थे वो उसके अंदर जो है वो किला जो होते थे वो उसके अंदर पूरा एक Complete टाउन ही होता था। उनके सारे कर्मचारी जो भी उनको हेल्प चाहिए रहती थी उसके लिए और सैनिक जो उसकी रक्षा करते थे सभी रहते थे। The Sultan palace, Sultan palace के बारे में श्रीधर कहता है these steps seems to go on and on. Means कि जो सुल्तान जिस जिसमें रहते थे वो जो है बहुत ही ज़्यादा हाइट पे है, बहुत ही ज़्यादा अप स्टेयर्स चढ़ के जानी होती हैं। तो शैलजा को बहुत ही आश्चर्य होता है कि कैसे ये लोग इस तरह की बिल्डिंग्स बना पाते थे। कल्याणी कहती है now the building is in ruins. Means Kalyani कहती है कि अभी तो ये बिल्डिंगें जो है नष्ट हो गई हैं, but one can imagine that earlier there were many big halls and rooms here. Means कि अभी जो है ये जो fort होता है, जो किला होता है, पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो गया है और उसके वाल्स और रूम्स को का कुछ जो है नीचे का पार्ट हम देख सकते हैं और उससे जो है हम कल्पना कर सकते हैं कि यहाँ पे जो है क्या-क्या चीज़ें बनी रही होंगी। श्रीधर पूछता है look at this beautiful carving on the walls. Means कि पहले के जो fort होते थे किले, उनके वाल्स पे जो है बहुत सारी डिजाइन बनी रहती थी। कल्याणी कहते हैं we also saw something like a fountain on the wall of the roof. और जो इनके रूफ होते थे उस पर फाउंटेन बने होते थे। Yes, there were many big tanks and fountain here, they used to be full of water. तो ये जो फाउंटेन और वो ये जो फाउंटेन रहते थे और ये सारे जो है फुल ऑफ वाटर रहते थे। और वाह what engineering. Think Think even today when engineers design houses, sometime there is damp, dampness in the walls, and here so long ago there were fountain on the terrace. Means कि कहा जाता है कि आज के टाइम पे भी जो इंजीनियर्स हाउस को डिज़ाइन करते हैं तो उस उन हाउसेस में जो है कि कभी-कभी सिड़न आ जाती है, लेकिन ये जो किला है इतने समय पहले बनाया गया है और कैसे और इसके रूफ पे मीन्स कि इसके छत पे जो है कि फाउंटेन है और जो है कि किसी भी तरह का कोई सिड़न नहीं है। तो ये भी जो है कि एक बहुत ही बड़ी कलाकारी की बात है। If you think how the people live 500 years ago, अगर हम सोच सकते हैं कि 500 साल पहले लोग कैसे रहते थे, so many question come to our mind कि 500 साल पहले लोग जो है कैसे रहते होंगे। Think and discuss.
How would the fountain have worked? ये जो फाउंटेन बने हुए थे ये कैसे वर्क करते होंगे? What arrangement would have been made in the building for air and light? और किस तरह के अरेंजमेंट किए गए होंगे बिल्डिंग में फॉर द एयर और लाइट के लिए। मीन्स की जो बिल्डिंगें हैं उनमें एयर कैसे आती जाती होगी और लाइट कैसे आता होगा। Look carefully at the picture of the beautiful carving on the wall. और जो पहले के fort हैं उन पे, उनकी वाल्स पे बहुत ही ब्यूटीफुल पिक्चर्स बने होते थे। What kind of tools would would have been used for such fine carving? और किस तरह के टूल्स का यूज किया जाता था इतनी फाइन कारीगरी, इन इतने फाइन जो है आर्टिस्टिक, इतना फाइन आर्ट के लिए। We still do not have any electricity at many places in our country. आज के समय पे हमारी कंट्री में बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहाँ पे कि इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। Even at places we do have electricity, imagine what would happen if there was no electricity for one week. What are the timing that would be difficult to manage without it. तो इतने समय पहले लोग जो है कैसे विदाउट इलेक्ट्रिसिटी कैसे ये सारी चीज़ें मैनेज करते होंगे। मीन्स कि आज के टाइम पे इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाली मशीनें हैं जिनकी मदद से है कि ऐसे बहुत सारे डिज़ाइन जो है वाल्स पे बनाए जाते हैं। लेकिन उस समय जब हम 500 साल पहले की बात करते हैं उस समय जो है कोई इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी, तो ये लोग कैसे मैनेज करते होंगे। Think about it. Where is the east west? यहाँ पर जो है ये पूछा कि ये लोग कैसे समझ पाते थे कि ईस्ट का डायरेक्शन कौन सा है और वेस्ट का। At the place you are where does the sun rise, where does it set. Means कि जब सनराइज होता है वो साइड जो है वो डायरेक्शन ईस्ट का होता है और जिस साइड में सनसेट होता है वो वेस्ट का होता है। Where you are standing find out what all is there to your east, what all is there to your west. Also find out what places are to your north and south. Tell and write. Look carefully at the map of the Golconda. On, on the map, arrows show all the four direction. कोई भी जो मैप होता है तो उस पे एरो बने होते हैं और एरो जो है कि चारों डायरेक्शन को शो करते हैं। Bodli Darwaza in which direction from you in the Katora house. तो यहाँ पे कोई मैप दिया हुआ है, ये मैप है और यहाँ ये जो है fort का, Golconda fort का मैप है। तो यहाँ पे कोई भी मैप जब हम स्टडी करते हैं तो सबसे ऊपर के साइड में, टॉप के साइड में नॉर्थ होता है और बॉटम के साइड में जो है साउथ होता है, ठीक है। राइट हैंड साइड में ईस्ट होगा और लेफ़्ट हैंड साइड में वेस्ट होगा। तो यहाँ से अगर हम एंट्री करते हैं Golconda fort में तो कहाँ से किस डायरेक्शन में जाने पे हमें कौन सी चीज़ देखने को मिलेगी, ये सारी चीज़ें मैप में बताई गई हैं। और यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस भी पूछे गए हैं कि मैप को देख के if someone is entering from the Banjara Darwaza, means कि fort में इन इंटर करने के लिए बहुत सारे <clears throat> दरवाजे हैं। अगर कोई जो है बंजारा दरवाज़ा से इंटर करता है in the fort, in which direction from here is Katora House, ठीक है। तो अगर कोई जो है बंजारा गेट, जो बंजारा ये है बंजारा दरवाज़ा, यहाँ से कोई अगर इंटर करता है तो आ, तो कटोरा हाउस के लिए जाने के लिए उसे कौन सा डायरेक्शन फॉलो करना होगा। तो इस तरह से जो है कि पूरे fort की मैपिंग जो है वाल पे बनाई हुई रहती है और उस मैपिंग को देख के ही हमें या फिर किसी भी अगर fort को हम विजिट करने जाते हैं तो जो मैपिंग बनाई हुई है उस मैप को देख के ही हम उस मैप को फॉलो करते हुए जो है कि हम हमें अपने डेस्टिनेशन मीन्स कि जिस भी जगह को हमें घूमना होता है हम उसे विजिट करते हैं, ठीक है। तो ये जो है Golconda fort के बारे में है। Why these attacks, ठीक है। While we were all talking, Sridhar called us to see a big gun cannon. We run up up the step, ठीक है। और वहाँ पे जो है कि बहुत सारी टाइप की गन्स रखी हुई है। This must have been the Selja big gun, Sultan's big gun, means कि पहले के टाइम पे जो जो शासक होते थे या फिर जो उनके सोल्जर्स होते थे वो किस तरह के औजारों का यूज करते थे to protect themself and their fort. वो अपने आप को और अपने fort की सुरक्षा के लिए किस तरह के औजारों का यूज करते थे वो भी आ, वो भी चीज़ें वहाँ लगाई रहती हैं। This was used by the Aurangzeb. तो जो बिग गन रखी हुई है Golconda fort में, तो वो जो है औरंगजेब के द्वारा यूज की जाती थी। His full army came with this their gun and cannon to attack, means कि उसकी पूरी आर्मी जो थी वो इस गन का यूज करती थी।
कि उनके fort के अंदर कोई भी इंटर नहीं कर सके। For eight month they camped they camped outside the fort. ठीक है Shailaja. Why why would the army come here all the way from the Delhi? Come here all the way from the Delhi से जो है कि आर्मी कैसे आती थी? In those day emperors and king played such tricks. They try and they try to make a small kingdom a part of their own kingdom. This was done sometime by the friendship, sometime by flattery, or even by marriage between the families. And when nothing else worked, they also attacked them. ठीक है, तो ये जो भी चीज़ें करते थे मीन्स कि marriage and the friendship and the flattery, चापलूसी, वो इसलिए करते थे ताकि वो अपना किंगडम बना सकें। कल्याणी कहती है why is it that Aurangzeb army could not get into the fort? Aurangzeb की आर्मी fort में क्यों नहीं एंटर कर सकती थी? He had so many soldiers and big gun. Means कि औरंगज़ेब के पास बहुत सारे सोल्जर्स थे और उनके पास बहुत सारी गन्स भी थी। Did not you see these these strong thick walls in the map? There is a long deep ditch pit along the wall. How could the army enter? Means कि कि किंगडम जो है, fort जो है, उसके आसपास जो है कि एक वैली जैसी डिच बनाई हुई रहती थी जिससे कि कोई भी आर्मी उस उनके किंगडम में इंटर ना कर सके। Shridhar, if the army try to come from a different side, अगर आर्मी डिफरेंट साइड से आती है, then the soldiers in the bastion would have seen it from a distance. No wonder it was difficult to attack the fort. Means कि जो है कि जो होल्स बने होते थे और बुर्ज, fort में जो होल्स और बुर्ज बने होते थे वहाँ से सोल्जर्स जो है हमेशा हमेशा जो है fort की सुरक्षा करते थे और वो दूर से ही देख लेते थे कि अगर कोई आर्मी उनके fort पे अटैक करने आ रही है तो हम तो वो अपनी सुरक्षा के लिए पूरी तरह से तैयार रहते थे। कल्याणी कहती है imagine the army is coming on the horse and elephant will all their gun with all their guns. Here the Sultan army stand fully prepared. Oh no, how many people and soldiers on both the side must have been killed in all this fitting, uh, fighting. Why do people attack and have wars? लोग जो है अटैक क्यों करते हैं और वार क्यों करते हैं? Shridhar, guns and cannons are things of the past now. These days many countries have nuclear bombs. आज के टाइम पे हर कंट्री के पास जो है न्यूक्लियर बम है। A single bomb can cause so much destruction. और एक सिंगल बम जो है कि बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रक्शन कर सकता है। Discuss, have you recently read or heard about any country attacking Are going to war with another country. तो हमें यहाँ पे ये चीज़ें डिस्कस करनी है कि आ, क्या आपने देखा है कहीं एक कंट्री का दूसरी कंट्री से वार होते हुए और इन वार्स का रीज़न क्या होता है, व्हाट काइंड ऑफ वेपन और आज के टाइम पे किस तरह के वेपन्स को यूज किया जाता है, what kind of destruction was caused because of this और इन इन जो वेपन्स का हम यूज करते हैं इससे हमारे किस तरह के डिस्ट्रक्शन होते हैं। तो नाउ डेज एवरी कंट्री, आज के टाइम पे हर कंट्री के पास जो है कि न्यूक्लियर बम्स है, different kind of bombs and have different kind of तोप एंड द गन। और आज के टाइम पे जो अटैक्स होते हैं उनमें बहुत ही ज़्यादा लाइफ्स एंड प्रॉपर्टी का डिस्ट्रक्शन हो जाता है और जो है बहुत ही ज़्यादा नुकसान होता है। Find out the big gun that Sridhar was saw was made of bronze. मैं इसके पहले के टाइम पे जो वेपन्स होते थे वो ब्रॉन्ज जो कि एक जो कि एक मिक्सचर होता है मिक्सचर होता है कॉपर और आयरन का, उससे बनी होती थी। Have you seen anything made of the bronze what? Tribal people have been using bronze to make many things since thousand of years. Means कि जो ट्राइबल पीपल होते हैं वो ब्रॉन्ज का यूज करके बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं अपने यूज की। One wonders how they look out. वो जो है कॉपर और टीन को कैसे मिक्स करते हैं माइंस में, ये भी देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा। Find out from your elder about some of the things made from the bronze. और आप जो है अपने घर में और आसपास जो है ब्रॉन्ज और ब्रास से बनी हुई बहुत सारी चीज़ें देख सकते हैं। When there was no telephone, इतने समय पहले की जब बात हो रही है 500 साल पहले, जबकि टेलीफोन भी नहीं था, तो उस समय जो है तो उस समय लोग जो है एक दूसरे से कैसे कम्युनिकेट करते थे। Fateh Darbar. A while later we hear Didi's voice alert I am Sultan Abbas Hussain. I am very fond of music and Kuchipudi dance. We all laughed. We were surprised how Didi voice could be heard from so far. She uh, later told us that if you stand at Fez Darwaza, Fateh Darwaza, whatever you speak can be heard at the king's palace. ठीक है, तो उस समय पे जब बात हो रही है 500 साल पहले की, तो उस समय जो है किसी भी तरह का टेलीफोन नहीं होता था। लेकिन आ, लेकिन जो साइंटिफिक जो तरीके यूज किए जाते थे, जैसे कि फ़तेह दरवाज़ा से खड़े होकर अगर कोई एक बात कहता है तो वो सीधे जो है किंग किंग जो है सुल्तान जो है उस तक पहुंचती थी। तो ये जो फ़तेह दरवाज़ा था, या ये जो चीज़ें थी, ये कुछ डायरेक्शंस का यूज करके बनाई जाती थी, हाँ, जिससे कि साउंड जो है मैग्नीफाई होकर पहुंच जाती थी। The picture show here is made after seeing a very old painting of those time. Can you think why bullocks have been used there? पहले के टाइम पे बुलॉक्स जो यूज होते थे, बुल, वो किस लिए यूज होते थे? Use your hand movement to show in which direction the drum attack attached to the rod move when the bullocks move in which direction. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये ड्रम है और ये बुलॉक्स हैं, और जब ये बुलॉक्स मूव करते हैं तो ड्रम से आवाज़ आती है, टूटेड व्हील्स लगी होती हैं। और इसका यूज किस लिए होता है टूटेड व्हील्स का? Look this poles shown under the ground joint with another wheel which has a number of the pots on it. Now imagine how would this garland of pots lift water from the well. Means कि पाँच सौ साल पहले या उससे भी पहले बहुत सारे इस तरह के साइंटिफिक चीज़ें करके यूज की जाती थी फॉर देयर डिफरेंट वर्क। वो अपने यूज के लिए चीज़ों को बना लेते थे। Did you now get some idea about how the tank could have been filled? Means कि अब आप आइडिया लगा सकते हैं कि कहले, कैसे जो है पहले जो टैंक्स जो फ्लोर पे रहते थे उनको कैसे फिल किया जा सकता था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक व्हील लगी रहती थी जिसको कि बुलॉक खींचते थे, और यहाँ पे कुछ बकेट्स लगे रहते थे जिनमें पानी भर के जो है कि सीधे फ्लोर पे, मीन्स कि जो टैंक जो कि रूफ पे, रूफ पे बने होते थे वहाँ तक पहुँचाया जाता था। तो तब के टाइम पे इलेक्ट्रिसिटी तो नहीं थी, लेकिन बहुत सारे अदर मेथड से जिनसे मेथड थे जिनका यूज करके, जिनका कि यूज करके सारे कार्यों को किया जाता था। What a sad sad sight sad sight talking, whistling and listening to our own echo, we were walking through this Mehrab arch. इस आर्क के थ्रू जब हम जाते हैं, oh the breeze feel so cool in this tunnel. तो मीन्स की मीन्स की जो fort है उसमें बहुत सारे प्लेसेस इस तरह से बनाए होते हैं जहाँ पे कहीं कहीं पे बहुत ही ज़्यादा कोल्ड महसूस होती है। Close your eyes, close your eyes and go back in time. Imagine that you are in those days when there was a busy town inside Golconda. तो Golconda जो fort है, अगर हम सपोज करें, कल्पना करें कि उस समय यह किला कैसा होगा। What is the Sultan doing in the palace? और जो है पैलेस में सुल्तान क्या कर रहा होगा। Imagine the rooms in the place and the beautiful carpet and curtains, the fountain on the terrace and the sweet smell of the rose and chameli where where this coming from. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें देख के कोई भी fort अगर हम विजिट करते हैं तो ये सारी चीज़ें देख के हम इमेजिन कर सकते हैं कि उस समय पे यह जब, जब Sultan यहाँ पे, अ, शासक राज्य करता था तो उस समय ये चीज़ें कैसी होंगी। गोइंग टू द म्यूजियम, जब हम म्यूजियम में जाते हैं, मीन्स कि किसी भी fort के म्यूजियम में जाते हैं तो उस समय पे जो चीज़ें यूज होती थी उनका जो है एक पूरा कलेक्शन होता है, कलेक्शन होता है और ये चीज़ें हम देख सकते हैं। Survey and write, make your own museum. हम जो है अपना भी म्यूजियम बना सकते हैं। Rajni teachers in government school in the Malappuram district in Kerala. तो रजनी जो है वो टीचर है गवर्नमेंट स्कूल में मलप्पुरम डिस्ट्रिक्ट में in the Kerala state. Together with the children of her class she had collected many old things from all the houses. वो सभी घरों से बहुत ही पुरानी पुरानी चीज़ें को इकट्ठा करती है, like walking stick, locks, umbrella, wooden slipper, khadao, pot, etc. They also saw what these things look like today. ठीक है, तो पहले की सारी चीज़ों को यूज करके आप अपना म्यूजियम भी बना सकते हैं। Look at the painting and tell. ये जो पेंटिंग है वो बहुत पहले की है और इसमें जो है लोग किस तरह की चीज़ों का, मीन्स की 500 साल पहले या उससे भी पहले लोग जो है किस तरह की चीज़ों का यूज करते थे उनको इसमें बनाया गया है। What kind of work people are doing, how many man and women are working. तो यहाँ पे हम देख के बता सकते हैं कि कितने पीपल जो है मैन और वुमेन, अ, वर्क कर रहे हैं। Is it easier to lift a heavy thing straight up और लॉन्ग ए स्लोप। किसी भी हैवी चीज़ को जो है बहुत ही ऊंचाई तक उठाना कैसे पॉसिबल होता होगा। What we have learned, यहाँ से हमने क्या सीखा। हम कहते हैं, Um, how would you convince her that it is important to have a museum? Why do you think the chapter is named Walls Tell Stories? Means कि walls tell stories means कि जो भी चीज़ें, अ, fort में बची हुई हैं, जहाँ, अ, चाहे कोई भी fort हो, तो जो भी चीज़ें बची हुई हैं उनसे हम बहुत सारी चीज़ों को समझ सकते हैं कि, अ, उस समय पे लोग जो है किस तरह से अपना जीवन यापन करते होंगे और बहुत सारी चीज़ों का वो किस तरह से अपने जीवन को जीने के लिए या फिर सुविधाजनक बनाने के लिए और सुंदर ब्यूटीफुल बनाने के लिए कैसे यूज करते होंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और मेरे वीडियोज़ को लाइक करिए और शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके जो क्वेश्चन आंसर हैं वो भी कराने वाली हूँ NCERT solution से। ठीक है, धन्यवाद।